sawan shivratri shivmahapuran katha जो indore में चल रही है, इसमें guruji ने एक vishesh upay bataya है जिसका कई लोगों को इंतजार था और लोग बहुत दिनों से इस upay का इंतजार कर रहे थे। अगर आपके घर का कोई sadashya galat marg में जा रहा हो, अब वह sadashya कोई भी हो सकता है, aapka beta हो सकता है या beti हो सकती है, aapka pati हो सकता है या patni हो सकती है, मतलब घर के किसी भी sadashya के लिए इस upay को आप कर सकते हैं। yah upay guruji ने 28 july 2022 की shivmahapuran katha जो कि indore में चल रही है उसमें बताया है। अब ध्यान से suniyega। aapko एक घी का deepak taiyaar karna है। aapko इस घी के deepak में gol baati का upyog karna है। yah upay aapko pipleshwar mahadev का नाम लेते हुए करना है। aapko mahine के किसी भी pradosh में, pradosh kaal में, matlv sham का समय जो होता है उसे pradosh kaal कहते हैं, उस समय आपको yah upay karna है। aapko peepal के vraksh के नीचे जाकर घी का deepak pipleshwar mahadev का नाम लेते हुए smaran करते हुए लगाना है। इसके बाद आपको mahadev से बोलना है, हे pipleshwar mahadev, मेरे घर का यह sadashya galat marg में जा रहा है, उसे सद्बुद्धि दीजिए ताकि वह बुरे कर्मों में ना पड़े। इतना ही करना है। video में बताई गई जानकारी अगर आपको उपयोगी लगी हो तो video को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर mahadev जरूर टाइप करें।